Manipur के बाद अब देश के अन्य राज्यों से भी समान घटना के वीडियो सामने आने लगे हैं। ऐसा ही एक वीडियो पश्चिम बंगाल के मालदा से वायरल हो रहा है, जहां दो महिलाओं को पीटते-पीटते निर्वस्त्र कर दिया गया। शुरुआती जानकारी के मुताबिक घटना तीन-चार दिन पहले की है। मालदा के पकुआ हाट में दो महिलाओं को चोरी के आरोप में स्थानीय लोगों ने पकड़ लिया। उसके बाद उनकी पिटाई शुरू कर दी गई। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि दो महिलाओं को कुछ महिलाएं पीट रही हैं। भारतीय जनता पार्टी ने मालदा से वायरल हो रहे इस वीडियो को लेकर ममता सरकार पर सवाल उठाए हैं। BJP के प्रवक्ता shehzad poonawalla ने कहा कि सीएम mamata banerjee की कार्रवाई करने के बजाय पीड़ितों को ही दोषित ठहराना पुरानी आदत है।
tmc और mamata banerjee ने सारी हदें पार कर दी है। जिस प्रकार से Malda की घटना सामने आई है, जहां पर एक नहीं दो महिलाओं को नग्न अवस्था में परेड किया गया और भीड़ उनके साथ किस प्रकार से व्यवहार कर रही थी, ये देश भर के सामने आ चुका है। जिस प्रकार से हावड़ा में भारतीय जनता पार्टी की एक प्रत्याशी को निर्वस्त्र करके उसे परेड किया गया, आज इन घटनाओं पर संज्ञान लेकर कार्रवाई करने के बदले ममता दीदी ने ऐसी बात बोली है जो अस्वीकार्य है। उन्होंने कहा कि ये तो फेक है ही, मतलब कि महिलाओं पर और पीड़ितों पर सवाल तो उठाया ही, परंतु उन्होंने ये कहते कहते पुलवामा को ही फेक कह दिया। मतलब कि पुलवामा की पूरी घटनाक्रम पर भाजपा को दोष देने के लिए पाकिस्तान को क्लीन चिट दे दिया। और ये कोई पहली बार नहीं है। tmc ने surgical strike, Balakot air strike पर सवाल तो उठाए ही हैं, मतलब कि राष्ट्र सुरक्षा और राष्ट्र नीति के साथ खिलवाड़, क्योंकि राजनीति करनी है। महिला सुरक्षा को लेकर आज जिस प्रकार की स्थितियां बनी हुई है tmc शासित बंगाल में, मां माटी मानुष के साथ क्या हो रहा है, रिवेंज रेप 2021 में किस प्रकार से हुआ, इस पर जवाबदेही तो कभी नहीं बनाती है mamata banerjee। इन दो घटनाएं Malda और हावड़ा की घटनाओं पर जवाब देने से कतराती है mamata banerjee और राष्ट्रीय सुरक्षा पर ही सवाल खड़ी कर देती है और पाकिस्तान को क्लीन चिट दे देती है। मोदी विरोध में देश विरोध इस प्रकार का, और ये कोई पहली बार नहीं है कि tmc और ममता दीदी से ऐसा वक्तव्य है। पीड़ितों पर ही दोष डालने का काम उन्होंने पहले भी किया है। पार्क स्ट्रीट रेप केस हो या नादिया का रेप केस हो, ये दिखाता है कि जो लोग रेप पर सिलेक्टिवली आक्रोशित होते हैं वो अपने प्रदेश में चयनात्मक चुप्पी ही नहीं बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करने वाले बयान भी देते हैं।
इस घटना पर पश्चिम बंगाल की महिला एवं बाल विकास मंत्री शशि पांजा का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा कि इस मामले को राजनीतिक चश्मे से देखने की जरूरत नहीं है। पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर लिया है।
हम लोग, हम तो स्टेटमेंट कर चुके हैं। स्टेटमेंट यह है कि एक बड़ी माने हाट है, वो एक हाट है, आप जानते हैं ना, हाट में कई चीज जो है, कई लोग वहां बिक्री करते हैं, तो दुकानदारी करते हैं। तो एक लोकल बड़े एक विलेज में है, पाकुआ हाट में जो, तो वहां पे चोरी वगैरह हुई। अब चोर जो थे दो लेडीज, उनको पकड़ लिए, जो पकड़े वो भी लेडीज है। छीना झपटी हुई, बेचारे सभी गरीब हैं। अब कपड़े निकल गए, जितना भी निकला है उसको ये राजनीतिक चश्मा से क्यों देख रहे हैं? वहां पे जो सिविक पुलिस थी वो भी गई बचाने बचाने के लिए नहीं, मैंने रोकने की भी कोशिश की सबको कि मत झगड़ा करो, लेकिन she got over powered और सब लेडीज, सब लेडीज एक लोग, अब क्या है लेडीज लॉ एंड ऑर्डर अपने हाथ में ले रही, ये भी तो सही नहीं।
इससे पहले पश्चिम बंगाल के हावड़ा से भी इसी तरह की घटना सामने आई थी। बंगाल पंचायत चुनाव की एक महिला उम्मीदवार ने tmc के कार्यकर्ताओं पर उत्पीड़न का आरोप लगाया था। महिला का आरोप था कि निर्वस्त्र करके उसके साथ छेड़छाड़ की गई। ये घटना 8 जुलाई की बताई जा रही है।